दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि बॉलीवुड इंडस्ट्री की फिल्में कितनी धमाकेदार और एक्शन से भरपूर होती हैं, जिसमें हमें हीरो और विलन के बीच टफ कंपटीशन देखने को मिलता है और इन धमाकेदार एक्शन को परफेक्ट बनाने में इन फिल्मों में नज़र आने वाले खूंखार खलनायक, जिनका हर एक अंदाज फिल्म में एक अलग ही तरह का एंटरटेनमेंट क्रिएट करता है। और शायद यही वजह है कि पहले की फिल्मों में खलनायकों को भी दर्शकों का जमकर प्यार मिलता था। लेकिन दोस्तों, समय का पहिया हर वक्त एक सा नहीं होता, इसीलिए आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको बॉलीवुड इंडस्ट्री के उन पांच खलनायकों से रूबरू करवाने वाले हैं जो आज गुमनामी की ज़िंदगी जीते हुए नजर आ रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं अपने शानदार अभिनय से फिल्मों को सजाने वाले इन खलनायकों के आज के बारे में। नंबर वन, सदाशिव अमरापुरकर। हिंदी फिल्मों में अपनी खलनायकी का जबरदस्त रंग बिखेरने वाले सदाशिव अमरापुरकर का जन्म 11 मई साल 1950 को अहमदनगर में हुआ था। इनकी पहली फिल्म साल उन्नीस सौ तिरासी में आई अर्धसत्य थी, जिसके बाद अमरापुरकर 300 से भी ज़्यादा फिल्मों में अभिनय करते हुए नजर आए। इन्हें साल उन्नीस सौ इक्यानवे में आई फिल्म सड़क में खलनायक के किरदार के लिए जाना जाता है। आपको बता दें कि अपनी खलनायकी की गहरी छाप छोड़ने वाले सदाशिव अमरापुरकर 3 नवंबर साल 2014 को चौंसठ साल की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह गए। नंबर टू, दीपक शिर्के। अपनी जबरदस्त खलनायकी से दर्शकों का भरपूर मनोरंजन करने वाले दीपक शिर्के का जन्म 29 अप्रैल साल उन्नीस सौ सत्तावन को हुआ था। उन्होंने साल उन्नीस सौ तिरानवे में आई फिल्म तिरंगा में गेंडा स्वामी के किरदार को बड़ी खूबसूरती से पर्दे पर पेश किया था। तभी तो दर्शक आज भी उनके गेंडा स्वामी के नाम से ही जानते हैं। इन्होंने आज भी अपने अभिनय करियर को बरकरार रखा हुआ है, जहां ये मराठी फिल्मों और सीरियल्स में नजर आते हैं। नंबर थ्री, रामी रेड्डी। अभिनेता रामी रेड्डी उन अभिनेताओं में से एक थे जो विलेन के हर किरदार में जान डाल देते थे। इनका जन्म 1 जनवरी साल उन्नीस सौ उनसठ को आंध्र प्रदेश में हुआ था। इन्हें फिल्म वक्त हमारा है में चिंकारा के नेगेटिव किरदार के लिए जाना जाता है। साल उन्नीस सौ पचानवे में आई फिल्म आंदोलन में इनके बाबा राय के किरदार को आज भी दर्शकों द्वारा काफ़ी ज़्यादा सराहा जाता है। हालांकि रामी रेड्डी ने 14 अप्रैल साल 2011 को अपनी बावन साल की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह दिया। नंबर फोर, मोहन जोशी। हिंदी फिल्मों में अपने डरावने किरदार से सभी को डराने वाले अभिनेता मोहन जोशी, जो एक भारतीय फिल्म अभिनेता होने के साथ-साथ टेलीविज़न और थिएटर अभिनेता भी हैं। उन्होंने हिंदी, मराठी और भोजपुरी फिल्मों में अपने अभिनय का जलवा बिखेरा है। इनका जन्म 4 सितंबर साल 1945 को बेंगलुरु में हुआ था। कुछ समय बाद मोहन जोशी ने अपना रुख छोटे पर्दे की ओर कर लिया और आज भी इन्होंने अपने अभिनय करियर को बरकरार रखा हुआ है, जहां यह मराठी फिल्मों और सीरियल में अभिनय करते हुए नजर आते हैं। नंबर फाइव, टीनू वर्मा।
साल 2000 में आई फिल्म मेला में खलनायक गुज्जर सिंह का किरदार टीनू वर्मा ने निभाया था, जिनके इस किरदार को आज भी दर्शकों द्वारा खूब पसंद किया जाता है। यह उन अभिनेताओं में से एक रहे थे जिन्होंने अपने गुज्जर सिंह के किरदार से रातों रात अपनी एक अलग पहचान बना ली थी। इन्होंने तिरालीस साल की उम्र पार कर ली है और टीनू शर्मा ने कुछ समय बाद अपना रुख डायरेक्शन की ओर कर लिया, जिसके बाद इन्होंने माँ तुझे सलाम और बाज ए वर्ल्ड इन डेंजर जैसे फिल्मों को डायरेक्ट किया और इस दौरान उन्होंने आज भी अपने करियर को बरकरार रखा हुआ है। तो दोस्तों, आपको इन खलनायकों के बारे में जानकर कैसा लगा? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।